तो बच्चों युद्ध की गड़ी आ चुकी है और कल के इस युद्ध में हमें J-Advance 2023 को परास्त करना है। अब हमें बिल्कुल ये नहीं सोचना है कि सामने वाला कितना कमजोर है या सामने वाला कितना बलवान है। जो भी हमारे पास में हैं। जितना कुछ भी हमारे पास म होता है तो हमें कल पूरी हिम्मत के साथ इस युद्ध को जीतना है अब अगर हम लोग युद्ध में जा रहे हैं तो बिल्कुल ऐसा नहीं कि खाली हाथ सिर्फ हिम्मत के साथ पहुंच गया है ना अधर्वाइस क्या होगा सामने वाला एक तलवार उठाएगा सीधा तुम उसमें हम लोग यह डिसकस करने वाले कि क्या अस्त्र सस्त्र तुम्हें लेकर जाना जरूरी है अधर्वाइस पता चले ही तुम एक्जामिनेशन हॉल में ही ना घुस पाओ युद्ध के मैदान में इंटर कर पाओ फिर कैसे लड़ोगे तो थोड़ी तैयारी होनी चाहिए है ना युद्ध से पहले जा रहे हो तो हिमत के साथ साथ थोड़ी तैयारी भी होनी चाहिए तो सबसे पहले बिल्कुल काम की बात जो चीज हमें लेकर जाना है है ना मैं तुमको दिखाता हूं यहां पर लिस्ट तो सबसे पहले जो हमारे पास में है पैन और पैंसिल यह लेकर जाना है ना पेंटसिल लेकर जाना है तो फिर तुम जो इसके भरना रहेगा वहां जाकर वरना यह इसके बाद तुह एक फोटो आइडनेटिक निसे कार्ट यह जरूरी है sweetheart यह ऑरिजनल लेकर चाहतब्र के जाना है तो यह चेक मार्क देख लेना तुम और तीसरा है अगर तुम्हें क्योंकि ऐसा नहीं कि बिल्कुल तुम गए हो और तीन गंटे बिल्कुल पानी ना पीओ पानी थोड़ा पीओगे तूट-टूट के जाओगे बाहर तुम पानी पीने के लिए तो उससे अच्छा है कि खु में रखना है हमें यह हमें कल लेके जाना है ठीक है इसके अलावा हम लोग कुछ important instructions की अब बात कर लेते हैं जो की examination में जो जेएडवांस 2013 के ब्रॉशर में mentioned है वो सारे एक फटाफट से हम लोग जो checklist है वो देख लेते है important instructions to be followed on the day of examination ठीक है तो मैं फटाफट से बता देता original photo ID card, photo ID card में क्या क्या लिख सकते हैं हम लोग, आधार card, school ID card, driving license, voter ID card, passport, pen card, notarized certificate with photograph, इसमें से कुछ भी तुम लेके जा सकते हो, लेकिन क्या लेके जाना है, original लेके जाना है, तो पहला instruction यह है, दूसरा instructions है, candidates identity will be verified at the examination center, वहां तुम को verify किया जाएगा, on the basis of your ID card, जो तुम in doubt, the candidate may not be allowed to appear in the examinations, तो देख लेना, तुम्हारा ही ID card लेके जाना है, original, ठीक है, और fake वेक करने की जुरत नहीं, fake करोगे, तो जिंदी के भर के लिए, इसमें से out हो जाओगे, impersonation, तीसरा जो, पॉइंट, impersonation and use of unfair means in the examinations, are considered as serious offenses, and will lead to disqualification of one's candidature, बिल्कुल भी, इदर उदर चीजे मत करना, किसी दोस्त को मत भेज देना कि exam में जाके, तुम मेरे बदले exam में देने चले जाओ, या twins brother हो, तो यसा नहीं कि कोई एक भाई तेज है, तो जाब तुम एक्ज जलती से भी फस गये, तो फिर पूरी जिंदिगी तुम्हारी बरबाद हो जाएगी इसमें, तो इस तरह काम बिल्कुल अभी से, यह सब चीज तो करना ही नहीं चाहिए, अभी सफल हो गये, किसी भी तरह से चलो cheating meeting करके, पकड़ा गये तो तुम जिंदी खराब, अगर हो कुछ लेकर चले गये, Bluetooth, Bluetooth, अब दोस्तों से बात कर रहे है, कि चलो बता, इसका answer क्या होगा, उसका answer क्या होगा, है ना, और कुछ आजकल, बहुत सरे gadgets आ गये, electronic gadgets, तो वो सब लेकर बिल्कुल मत जाना, पकड़ा गये तो पता नहीं क्या होगा तुमारे साथ, है ना, पू original photo ID card are allowed to taken inside the examination hall, बस यही चीज़ लेकर जाना है, क्या लेकर जाना है, pen, pencil, drinking water and transparent bottle, downloaded admit card and original photo ID card, the following items will not be allowed inside the examination center, क्या क्या चीज़ अलाओ नहीं है, smartwatch, जो आजकल बहुत सरे extra लोग पहने रहते, smartwatch मत पहन के चले जाना, भई, ठीक है, smartwatch पहर कि वहाँ पर तुमको अपना heart rate monitor नहीं करना है, ना तो तुमको वहाँ पर अपना running करना है, वहाँ पर है ना, तो smartwatch, smartwatch लेके मत जाना, जो भी timer, timer है, जो भी तुमको घड़ी देखनी है, वो तुमारे screen पर रहेगा, जो computer screen है वहाँ पर रहेगा, तो वह से चीज़ मत करना, digital, programmable, analog, watches, कुछ भी लेके नही जाना है, mobile phone में नहीं लेके जाना है, Bluetooth devices, earphones, microphones, pagers, health vents, और any other electronic gadgets, किसी भी तरह के electronic gadgets नहीं लेके जाना है, any printed, handwritten paper, log, ऐसा मत करना की extra sheet लेगा है, चलो हम लोग इसमें rough work करेंगे, ऐसा नहीं है, जो भी वहाँ पर तुमको scribble pad मिलेगा, जो एडवांस में, वहाँ examination center में, बस में तुमको जो भी rough करना है, sufficient होता है, इसलिए उसके tension मत लेना, ठीक है, next point है, candidates are advised not to wear charm और तावीज, बोद लोग होता है, तावीज लटका के चले जाता है, तावीज के अंदर भी cheating, जो cheat रहता है, वो लेके चले जाता है, फिर खोल के उसमें से देखते है, क्या करोगे, earrings, nose pin, chin, necklace, pendant, badge, bruise, clothes and big buttons, big buttons में camera लगा के, दोस्तों को दिखा देते हैं, या वहाँ पर camera लगे रहेंगे, बड़े-बड़े buttons पर camera लगा लगा लेते हैं, लोग और उससे दिखा के cheating करते हैं, तो यह सब सारा चीज चलेगा नहीं, इसमें से कुछ भी चीज नहीं करना है, और for hiding communication device like microchip, camera, bluetooth device, etc. is not permitted, यह सब चीज permitted नहीं है, इतने तुम लोग समझदार हो, next point है, candidates are strongly advised to bring drinking water in a transparent bottle, transparent bottle में ले आना है, ऐसे नहीं की काले bottle में लेके आ गए, transparent bottle में लेके आना है, next point है, candidate must report to the examination center well in advance and carry out the requisite formalities, बहुत formalities होगी, checking, waking होगा, frisking होगा, तो वो सारे चीज के लिए तो भी थोड़ा पहले पहुचना पढ़ेगा, 9 बज़े से exam है, तो 7,7 तक examination hall पहुच जो, next point है, candidates arriving at the examination center after commencement of the examination, 9 बज़े, जैसे की first paper, 9 बज़े, second paper, धाई बज़े, उससे पहले ही पहुचना है, ऐसा नहीं कि बिल्कुल 9 बज़े, 9 बज़े, 5 मिनट में त से, तो 9 बज़े से पहले पहुचना, इस नहीं कि गिरते पढ़ते पहुचना, अगर तुम्हारा center कहीं दूर है, जहां तुमने आज तक देखा नहीं, कोई ऐसा school है, जहां पर तुम्हारा center है, तो जाके पहले center check करके आओ, center check करके, आज बार देख लो कि वहां पर तुम् next point है, appearing in both paper 1 and paper 2 is compulsory, ऐसा नहीं कि एक paper छोड़ के चले गए, paper 2 छोड़ दिया, paper 2 छोड़ दिया, तो तुम्हारा evaluation ही नहीं होगा, है न, तुमका grading ही नहीं होगी, next point है, currently no covid-19 related restrictions issued by government of India are in place, in the event that the same are made applicable around the time of examination, an appropriate message will be displayed, अगर होता तो अभी तो हो है नहीं कुछ भी, तो points जो की हमें follow करने, छोटा सा short में, क्योंकि तुम्हारा exam है, बिल्कुल time खराब नहीं करना है, तो यह checklist एक पार, फिर से बेचेकलिस बता देता हूँ, pen pencil लेके जाना है, admit card लेके जाना है, photo ID card देख लेना, और यह transparent bottle अगर पानी पीना है, तो transparent bottle में लेके जाना, तो यह important, यहाँ पर हमारे पास में, instructions से guidelines थी, और यह checklist था, तो चलो सब कोई को all the best, बिल्कुल लेके दम, तोड़ फोड करके, बड़ेया से एडवांस का exam देके आओ, और कल फिर हम लोग बातचीत करते हैं, चलो, तब तक लिए, thank you so much.